नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं जाट महाराजा सूरजमल जी की तीन सौ सोलहवीं जो है अभी फिलहाल फिलहाल में जयंती बनाई गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उनकी जयंती के ऊपर उनको श्रद्धांजलि दी है। सत्रह सौ सात फरवरी सत्रह सौ सात में भरतपुर में यानी राजस्थान में महाराजा सूरजमल जी का जन्म हुआ था। तो थोड़ा बहुत हम इनके इतिहास के बारे में जान लेते हैं। जो महाराजा सूरजमल जी थे वो जाट सरदार बदन सिंह के बेटे थे और ये एक बहुत बड़े महान नेता, महान सेनानी, महान राजनैतिक और अपने समय के बहुत बड़े एक राजनेता हुआ करते थे। इनकी इतनी ज्यादा समझ थी, इतनी स्थिर बुद्धि थी और इतना स्पष्ट दृष्टिकोण था कि इनको जाटों लोगों का जाट लोगों का प्लूटो कहा जाता था। और आधुनिक लेखकों के माने तो जाट ओडिशियस के रूप में इनको वर्णित किया गया था। उन्होंने कभी भी धर्म के आधार पर लोगों को नहीं बांटा। इन्होंने हिंदू मुसलमान के जो विभिन्न गुट थे उनको एकजुट करने का काम किया, एकता स्थापित की। और ये जो महाराजा सूरजमल जी थे, जो अन्य धर्म के जो लोग थे, जो राजा थे, उनके द्वारा जो ऐतिहासिक स्मारक बनाए गए थे उनकी देखभाल किया करते थे और लोगों को योग्यता के अकॉर्डिंग उच्च पदों पर नियुक्त किया करते थे। यानी इससे यह बात पता चलती है कि उनके अंदर कभी भी जात पात थी नहीं कि भाई तू दूसरी जाति का है तो तुझे इस पद पे नहीं बिठाया जाएगा, तो इन्होंने ऐसा कभी किया नहीं। इनका मानना था कि मानवता ही मनुष्य का सर्वश्रेष्ठ धर्म है और उन्होंने भारत को एक राष्ट्र के, मतलब कि पूरा बात करें एक राष्ट्र के रूप में क्या माना था कि भारत ही होगा, उनकी इनको इन्होंने ऐसी कल्पना थी। अब महाराजा सूरजमल जी तो किसानों से बहुत ज्यादा लगाव था, बहुत ज्यादा उनको एक महत्वपूर्ण वर्ग मानते थे किसानों को और बहुत सम्मान किया करते थे। व्यक्तिगत रूप से किसानों की वो समस्याएं सुना करते थे और उनका समाधान किया करते थे। और महाराजा सूरजमल जी के नाम पर जैसे कि Maharaja Surajmal institute of technology, Maharaja Surajmal Brij university Bharatpur, ये सब संस्थान बनाए भी गए हैं। और ऐसा माना जाता है कि दिसंबर सत्रह सौ तिरसठ में हिंडन नदी के किनारे मुगल मुगल प्रमुख नजीबुद्दौला वहां पर घात लगा के बैठा था अपनी सेना के साथ और इन्होंने नजीबुद्दौला ने अटैक कर दिया महाराजा सूरजमल जी के ऊपर, जिसमें क्या हुआ, महाराजा सूरजमल जी की मृत्यु हो गई थी। अब थोड़ा बहुत अगर हम महाराजा सूरजमल जी की सैन्य यात्रा में यानी अपने इन्होंने अपने जीवन में कैसे कैसे युद्ध लड़े उनके बारे में अगर हम चर्चा करें तो ये जो महाराजा सूरजमल जी थे वो जयपुर जयपुर रियासत के महाराजा जयसिंह के बड़े ही अच्छे संबंध थे, बहुत अच्छे मित्र थे। और जयसिंह के दो बेटे हुआ करते थे। एक बेटे का यानी जो बड़ा बेटा था उसका नाम था ईश्वरी सिंह और दूसरे जो बेटे थे उनका नाम था माधो सिंह। अब क्या होता है कि जयसिंह की जब मृत्यु हो जाती है, ऑब्वियसली जब मृत्यु होती है तो वहां पर गद्दी पे कौन बैठेगा, तो इसके लिए तो लड़ाई होनी थी, उत्तराधिकारी कौन होगा, इसके लिए लड़ाई शुरू हो जाती है। तो ईश्वरी सिंह जो थे इनके समर्थन में आगे खड़े हो गए थे महाराजा सूरजमल जी, क्योंकि बड़े थे, इनको कहा था कि आप ही वारिस बने तो आप ही अगला वारिस बनना चाहिए आपको। लेकिन इधर जो माधो सिंह थे इनका समर्थन कर रहे थे उदयपुर के महाराणा जगत सिंह। तो सत्रह सौ सत्रह सौ सैंतालीस में, मार्च सत्रह सौ सैंतालीस में युद्ध होता है। युद्ध में ईश्वरी सिंह जो है वो जीत जाते हैं, लेकिन माधो सिंह वहां रुकते नहीं है। उनको लगता है कि नहीं अभी बात खत्म नहीं हुई, युद्ध खत्म नहीं हुआ, तो ये जाते हैं, संगठन बनाते हैं। ये जो है माधो सिंह जो है मराठों, राठौरों, उदयपुर के सिसोदियों शासकों को साथ एक साथ लाकर पुनः युद्ध के मैदान पे फिर से वापस आ जाते हैं। भाई इस बार क्या होता है कि ऐसे में ईश्वरी सिंह जी का जो आ, समर्थन जो है वो महाराजा सूरजमल जी तो कर ही रहे थे, तो अपने दस हजार सैनिकों के साथ महाराजा सूरजमल जी तो है वो युद्ध के मैदान में पहुंच जाते हैं और एक बार फिर से ईश्वरी सिंह जी जो है वहां पर जीत जाते हैं। अब जो ये जीत होती है, जैसे ये जीत होती है तो महाराजा सूरजमल जी का जो डंका है बजने लग जाता है। अब यहाँ पर एक जनवरी सत्रह सौ सात सत्रह सौ पचास में महाराजा सूरजमल जी ने सलाबत खान के जो मुगल सेना को हरा दिया था और अपनी सभी शर्तें उससे मनवा भी ली थी। फिर बाद में क्या हुआ, जो गृह युद्ध हुआ था वहां पर क्या हुआ, सफदरजंग ने के समर्थन से महाराजा सूरजमल जी ने पुरानी दिल्ली को लूट लिया था और अपना जो है कारोबार यानी अपना अधिकार क्षेत्र बढ़ा दिया था। सत्रह सौ तिरपन तक महाराजा सूरजमल जी ने अपना अधिकार क्षेत्र दिल्ली और फिरोजाबाद फिरोज शाह कोटला तक बढ़ा डाला। और इससे क्या हुआ, नाराज हो गए भैया दिल्ली के नवाब गाजीउद्दीन। और यहाँ पर इसके बाद क्या हुआ कि गाजीउद्दीन ने महाराजा सूरजमल जी के खिलाफ मराठों सरदारों को उकसा दिया, भड़का दिया वहां पे। अब क्या हुआ, जब भड़काया गया तो मराठों ने भरतपुर पर आक्रमण कर दिया और इस हमले में मराठा भरतपुर पर तो कब्जा नहीं कर पाए, लेकिन जो मराठा का जो सरदार थे मल्ला राव मल्ला राव इनके जो पुत्र थे खांडेराव होलकर, इनकी जो मृत्यु हो गई थी। और कुछ समय बाद फिर क्या हुआ, मराठाओं ने महाराजा सूरजमल जी के साथ संधि कर ली थी। महाराजा सूरजमल जी ने बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि एक ऐसा किला बनाया था कि अंग्रेजों ने उसके ऊपर तेरह बार अटैक किया और कभी उसको मतलब जीत नहीं पाई, कहें कि उसको भेद नहीं पाए। ये देश का एकमात्र किला था जो हमेशा अभेद्य रहा, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अब महाराजा सूरजमल जी थे, पानीपत की तीसरी लड़ाई में काफी ज्यादा इन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। अभी हाल फिलहाल में कुछ टाइम पहले एक मूवी आई थी पानीपत करके, शायद ऐसे मूवी था जिसमें अर्जुन कपूर थे। यहाँ पर एक बड़ी ही अलग इमेज दर्शाई गई थी महाराजा सूरजमल जी के। क्या कहा गया था कि महाराजा सूरजमल जी थे वो बड़े लालची थे। इस तरीके की इमेज जो है वो यहाँ पर इस मूवी में देखने को मिलती है, लेकिन वास्तव में आप देखें तो ऐसा कुछ भी नहीं था। शायद ये बॉलीवुड वाले कुछ अलग ही इतिहास पढ़ लेते हैं, मतलब इनको थोड़ी बहुत रिसर्च करनी चाहिए कि क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो पानीपत का जब युद्ध होता है सत्रह सौ इकसठ में, जो तीसरी लड़ाई होती है, कौन लड़ रहा होता है? अहमद शाह अब्दाली लड़ रहे होते हैं। तो अहमद शाह अब्दाली जो थे यहाँ पर लड़ रहा होता है मराठों के साथ। कहां पर युद्ध होता है? दिल्ली से नब्बे किलोमीटर के उत्तर की तरफ जो है वहां पर युद्ध हो जाता है। अब देखिए इस युद्ध में क्या था, यहाँ पर हार तो होती है मराठाओं की, और मराठों की जब हार होती है तो वहां पर जो थे चालीस हजार सैनिक जो थे इन्होंने आत्मसमर्पण कर दिए होते हैं। देखिए आत्मसमर्पण कर कर दिए होते हैं वहां पर। और यहाँ मोहम्मद शाह अब्दाली ने क्या किया, आत्मसमर्पण किए हुए लोगों को चालीस हजार लोगों को मौत के घाट उतार दिया था। अभी हाल फिलहाल की करंट की न्यूज में आप लोगों को बताऊं कि अफगानिस्तान में, या अफगानिस्तान तो अफगानिस्तान में क्या हुआ, अभी हाल फिलहाल की बात है कि जो वहां पर तालिबान ने अपना कब्जा कर रखा है, उनको तो वैसे भैया कोई पैसे तो दे नहीं रहा, भारत उनको आ, मतलब कि मानवता के नाते वहां पर अनाज भेज रहा है, बावजूद इनके कि ये भूखे जो नंगे लोग हैं जो देश पे, हमारे देश पे जब अटैक किया था इन्होंने, तो इनके अफगानी वालों ने अभी क्या मतलब कि तालिबान ने क्या किया है, अपनी वहां पर एक सेना की टुकड़ी का नाम पानीपत कर दिया है।
मतलब ये एक तरीके से भारत को चिढ़ाने वाली बात कर दी है कि देखिए भैया हम जीते आ रहे थे, और अहमद शाह अब्दाली वहां पर अफगानिस्तान में एक तरीके के राष्ट्रपिता के तौर पे जाने जाते हैं। भाई ये ये जो लोग हैं जिनके पास खाने के दाने नहीं हैं, ये लोग भारत को चिढ़ाने की बात कर रहे हैं। ये जिनके पास कुछ था नहीं, ये भूखे नंगे लोग भारत में इसलिए आए थे ताकि भारत को जो इतना बड़ा मतलब प्रोस्पेरस, मतलब इतना समृद्ध देश था या अभी भी है, सोने की चिड़िया कहा जाता था, भाई साहब ये इस देश को लूटने के लिए, देखिए मैं आपको एक बड़ा ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझाता हूं कि अगर आप समृद्ध हैं, मानिए कि आप ए हैं, आप समृद्ध हैं, आपके पास बी ये भी समृद्ध है, और कोई सी ये बेचारा भूखा नंगा है, इसके पास खाने को कुछ नहीं है और ना ये काम धंधा करता है, तो ये करेगा क्या? ये यही करेगा ना कि भैया ये यहाँ पर जाके ए से लूट लूं, बी से लूट लूं। तो समझ लो यही थे बाहरी जो लोग थे, और ये था अपना भारत। ये भैया भूखे नंगे लोग थे, संस्कार इनके पास ऐसे ही थे, ये आ गए भारत को लूटने। तो यहाँ पर जो थे अहमद शाह अब्दाली ने क्या किया था, चालीस हजार सैनिकों को, मराठाओं के चालीस हजार सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया था, इवन उन्होंने समर्पण कर दिया था। क्लियर। तो महाराजा सूरजमल जी ने इस युद्ध में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई भी थी। आपको पता है कि इस युद्ध में मराठाओं की हार हुई थी और ब्रिटिश औपनिवेशिक शक्तियों को यहाँ पर सत्ता में आने का एक तरीके से रास्ता मिल गया था। अब एक बात बोली जाती है कि महाराजा सूरजमल जी ने पांच सलाह दी थी जो मराठा नहीं माने थे और जिनके कारण उनकी हार हुई थी। पहला तो ये कहा था महाराजा सूरजमल जी ने कि गर्मी में अटैक कर लीजिए, क्योंकि अफगानी जो सैनिक है वो भारत की गर्मी को झेल नहीं पाएंगे। दूसरी बात बोली थी कि जो भारी तोपखाने हैं को पीछे रखकर आप गोरिल्ला युद्ध की नीति को अपनाइए, महिलाओं और बच्चों को ग्वालियर, झांसी, डिग और कुम्हार के किले में रख दीजिए, गाजीउद्दीन गाजीउद्दीन जो थे उनको वजीर बना दीजिए, क्योंकि ये जो युद्ध लड़ा गया था ना, तो एक देखिए ये जो युद्ध था एक तरीके का धर्म के ऊपर युद्ध था। जो अहमद शाह अब्दाली था इसने इस्लाम का हवाला देते हुए मुसलमानों को एक साइड करने की कोशिश की थी यहाँ पर। तो एक तरीके से जो युद्ध था वो धर्म के आधार पर लड़ा जा रहा था। तो यहाँ पर गाजीउद्दीन जो था उसको कहा गया था कि आप इसको वजीर बना दीजिए, जिससे क्या होगा, मुस्लिम जो सैनिक हैं उनको भावनात्मक सहयोग मिलेगा। यहाँ पर दिल्ली के दरबार आम की चांदी की छत को नहीं तोड़ी जाए, क्योंकि इससे लाखों लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई थी। तो ये पांच जो चीजें थी जो महाराजा सूरजमल जी ने उस वक्त पानीपत के युद्ध में बताया था कि आप ये कर लीजिए। खैर, तो ये तो था महाराजा सूरजमल जी के बारे में थोड़ा बहुत आप लोगों को बताने की मैंने कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये चीज़ें पसंद में आई होंगी। और साथ ही साथ आप लोगों को जो पी डी एफ है लिखने की ज़रूरत नहीं है, पी डी एफ जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहा हूँ, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पी डी एफ वहां पर प्रोवाइड करवाई जा रही है। अब थोड़ा बहुत सपोर्ट हमें भी कर दीजिए, कैसे? लाइक करके वीडियो को और सब्सक्राइब करके चैनल को। देखिए इससे मोराल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। साथ ही साथ कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching.